नमस्कार हर माह की तरह हम अपना मंतली मार्केट आउटलूट लेके इस बार भी प्रस्तूत है अगर ग्लोबल एक्रिनॉमिक को देखे तो दुनिया भर के सेंट्रल बैंक्स पैसा एकदम तेजी से प्रिंट कर रहे हैं और मोटा मोटा पिछले 18 महिनों में प्रती घंटे 834 मिलियन डॉलर प्रिंट हुए है यही पैसा जाके और एक्विटी जैसे फिनांशल प्रोडक्स ने निवेश हो रहा है और आज एक्विटी एंडेट सेक्योरिटी जैसे परसेंटेज अफ ग्लोबल जीडीप अल्टाइम हाई लेवल पे है दुनिया का मार्केट केट भी अल्टाइम हाई लेवल पे पहुंचा हुआ है कॉपरेट्स में भी आज की तारिख में काफी पैसा जमा हुआ है विकॉज देश और दुनिया के सेंट्रल बैंक्स और गवर्मेंट पैसा प्रिंट कर रहे हैं रिटेल निवेशकों के पास पूरी दुनिया में पैसा आया है वही सेंट्रल बैंक और गवर्मेंट के स्पेंडिंग के द्वारा व्याज की दरों में भारी कटौती हुई है और उस वज़स से महंगाई के दर और व्याज के दरों में यूएस में सबसे बड़ा अंतर दिख रहा है यूएस फेड दो हजार बाइस के अंतर तक ब्याज की दरे बढ़ाएगा ऐसे डाउट्स और ऐसी एक्सपेक्टेशन्स आज मार्केट में बिल्ड हो रही है लोगों के पास ज्यादा पैसे आने की बज़स से लोग खर्चा भी ज्यादा कर रहे हैं और इंवेंटरी लेबल्स आज वन आफ दे लोएस लेबल पे है एक और पेराडॉक्स दुनिया में देखने को मिल रहा है अमरीका जैसे देश में जितने जॉब्स की ओपनिंग है उसके सामने अनेम्प्लॉइमेंट लोग कम है तुडेय देयर मोर देन सत्रा लाख जॉब्स जिसके लिए अनेम्प्लॉइट लोग नहीं है युएस में कोविड नैंटिन के केसिस वापस बढ़ने लगे हैं और हॉस्पिटल्स में भी प्रेशर आना चालू हुआ है वहाँ पे भी आईसीउ और ऑक्सीजन की तंगी लोगों को दिख रही है बारत की अगर अर्थ्य वस्ता देखे तो अगस्ट 21 की सुर्खिया काफी पॉसिटिव थी एकनामिक मामले में डी फोर्न एकशिंज से लेड कर joe JUL vies like Febru में फोर्न एक्शिंज रिजर्फंधे एक्सपोर्स ओवर्ड सुवरॉल घीडीपी ग्रॉथ या कोवीट 1919 के restrictions के बाद बढ़ती हुई economic recovery यह सारी चीजे काफी positive है ऐसा नहीं है कि हम pre pandemic level से उपर के उपर आ गए है आज की तारिक में भी exports imports को छोड़के बाकी सारी गतिविदिया pre pandemic level से थोड़ी कम है मोटा मोटा आप कह सकते हैं 5-6 प्रतिशक हम आज भी pre pandemic level से नीचे है business resumption index आज अपने all time high level पे पहुँच चुका है GST collection वापस एक लाग करोड के उपर रहने लगा है government के पास tax collection income tax हो चाहे oil की excise हो दोनों के उपर काफी अच्छा आ रहा है और उस वजह से fiscal space सरकार की बढ़ रही है अगर इस बार divestment नहीं भी होता है तब भी fiscal deficit budgeted estimate के आसपास आने की उन्मीद है unemployment numbers pandemic level से काफी नीचे आये है बट फिर भी अपने pre pandemic level जो था पांच या छे प्रतिशत का उसके सामने आठ प्रतिशत के आसपास है भारत में जो सबसे महत्वपून positive चीज़ है कि पिछले कुछ महिनों से daily cases stable हो गए है पचास अजार के आसपास और vaccination दीरे दीरे बढ़ रहा है मार्केट के लिए कोरोना की तीसरी वेव कैसी होगी वह एक अनुमान का विशय है अगर उस तीसरी वेव में पचास के नीचे रहे पचास के ऊपर रहे जीएसटी कलेक्शन एक लाक करोट से ऊपर रहे और बिजनेस रिजम्शन इंडेक्स 75 के ऊपर रहे तो मेरे हिसाब से मार्केट आगे चलता रहेगा हमें दुनिया की एक्सपेक्टेशन पर खरा उतरना है और ऑस्ट्रेलियन पी एम टॉनी एबट ने कहा है कि दुनिया के हर वेस्टेंज जो चाइना रिलेटेड है उसका आंसर सिर्फ इंडिया है जो एक डेमोक्रिटिक कंट्री है रूल अफ लॉक के नीचे है एंग जो को ग्लोबल सप्लाइचेंड में बड़ी बखू भी सब्स्ट्यूट कर सकता है अगर हम यूजना को देखे तो वहां पर कुछ सक्सेस स्टोरीज सामने इमर्च होने लगी है एक समय था जब भारत मोबाइल फोन्स इंपोर्ट करता था आज की तारिक में सैंसंग और एपल के मोबाइल फोन्स बनाने वाले तीनों सप्लाइर विस्ट्रोन, फॉक्सकॉन, पेगाट्रोन हिंदूस्तान में अपना प्लांट लगाए बैटे हैं उनके वेंडर को यहां पे बुलाके ग्लास डिस्प्ले, रबर प्लास्टिक कंपो बोर्ड, मोटर यह भी कर रहे हैं. हमें लगता है PLI स्कीम भारत की एकनॉमिक वृद्धी के लिए और मैनुफेक्चरिंग सेक्टर के ग्रोथ के लिए बहुत ही महत्वपुन योगदान करेगी. आप में से बहुत लोगों ने गुरगाओं देखा होगा कैसे मारुति सुजुकी की आने से एक फार्म लेंड वाइब्रन आटोमोबिल हब में कन्वर्ट हो गया। कुछ ऐसा ही माहौल स्री सिटी जो की चन्नाई की आउट्सकिट्स पे है वहाँ पे इलेक्ट्रिकल्स और इलेक्ट्रोनिक्स का दिख रहा है। 120 से जादा कंपनी 14,000 करोब से जादा का एक्सपोर्ट करती है और कई कंपनीज वहाँ पे अपना प्लांट लगाने के लिए लाइन में खड़ी है। श्री सिटी जैसे गुर्गाव आटो मोबिल के लिए एक्सपोर्ट हब बना वैसे एलेक्ट्रिकल्स और इलेक्ट्रोनिक्स के लिए एक्सपोर्ट हब बन सकता है। आज की तारिक में कंपनीज के पास काफी पैसा पड़ा है और वो पैसा तीन, चार, पांच, छे टके पे डेक्ट्रिकल्स फंड में लगाए या वैसे बहतर होगा कि वो बिजनेस में निवेश करे। और हमें लगता है PLI स्कीम जैसी स्कीम का बहुत सारी इंडियन कंपनी फाइदा उठाएंगे। अगर आप स्टॉक मार्केट को देखे तो मेटल स्टॉक और आईटी सेक्टर में इस साल बहुत अच्छा परफॉर्फॉर्मेंस दिया है। मिट कैप और स्मॉल कैप ने भी लार्ज कैप से अच्छा परफॉर्फॉर्मेंस दिया है। रिटेल की भाइन धुआदार चल रही है पिछले कुछ क्वाटर से। एफपी आईबी सबसे सारे जहां में अच्छा हिंदोस्ता हमारा वो भी कर रहा है। इन फैक पिछले 30 सालों में जितना एफपी आई ने निवेस किया है। उसका तक्रीबन 26 प्रतीशत से ज्यादा पैसा सिर्फ पिछले फिनांशल येर में एफपी आईज ने भारत में लगाया है। आज की तारीख में हमारा कॉल वैल्यूएशन और मुमेंटम के अनुरूप यूटरल वेट, इक्वलवेट टु एक्वीटी है। हमारा आज का मार्केट का प्टू GDP रेशो 111 प्रतीशत है। वो हिस्टोरिकल एविच्ट सट्टतर के सामने उपर लगता है। ग्लोबल मार्केट का प्टू GDP रेशो 142 प्रतीशत है और उसके सामने 111 तो यह नंबर रीजनेबल रखता है इसलिए हमने इक्वल वेट कॉल दिया है अगर देखे तो पी रेशो अपनी हिस्टॉरिकल एवरेज से उपर दिखता है थोड़ा उपर दिखता है बट फॉर्वर्ड वेजिस पे देखे तो यह नंबर रीजनेबल लगते हैं कॉपरेट पॉफिटिबलीटी में जिस तरह की भृद्धी हो रही है वो काबिले तारीफ है अगर यह ट्रेंड चलता रहा तो मार्केट में करेक्शन भले आते रहे बट क्रैश क्रैश होने की उम्मीद है बहुत ही कम है इस चार्ट को बड़े ध्यान से देखिए किसी भी मार्केट को चलाने के लिए फंडामेंटल्स बहुत ही महत्वपून योगदान करते हैं अगर आप निफ्ती की अर्निंग पर शर्व देखे FI 2020 में तो वो 442 रुपईया थी और FI 2019 से तीन टका कम थी FI 21 में COVID-19 के प्रहार से लोगों की उम्मीद है कम थी जब GDP ग्रोथ माइनस 7.3 परसंट का लोगों ने सोचा तो कॉपरेट प्रोफिट में ग्रोथ होने की उम्मीद और भी कम हो गई थी कंपनीज ने व्याज की दरे काट के कॉस्ट काट के वर्किंग कैपिटल टाइट करके मुनाफ़ा बढ़ाया एं अर्निंग पर शर्ड एफपई 21 की 542 रुपया आगे अब लोगों की एक्सपेक्टेशन बढ़ी है और उम्मीद है कि एफपई 2020 में अर्निंग पर शर्ड 732 रुपया होगी और एफपई 2023 में 865 की अर्निंग होगी जब आप पीछे देखते हैं तो मार्केट का p ratio 27 का दिखता है आगे देखते हैं तो 20 का दिखता है यहां पर चेंपर हैं यह जब तक यह चलती रही जब तक पर इंडिया 542 से बंस पैंस्ट के रहं पर है तब तक मार्केट में करेक्शन भले आते रहे बट क्रेश होने की उम्मीद बहुत कम है इस वक्त हमारा कॉल मार्केट के उपर इक्वल वेट का है और उसमें आप थोड़ा प्राधान या लाच केप को दे सकते हैं अब हम हमने कोटक मल्टी के फंड एने फोर लांच किया है जो आठ सप्टेंबर को खुला है उसके फंड मैनेजर देविंदर सिंगल मेरे साथ है मैं देविंदर को रिक्वेस्ट करूंगा कि आपको कोटक मल्टी के फीचर्स के बारे में अवगत कराएग आप सभी साथ को नमश्कार जैसा की बोलते हैं कि आपको अपने सभी अंडे एक ही बासकेट में नहीं रखने चाहिए उसी तहरे जब आप निवेश कटके उसको करना चाहिए है हमने इन सभी मार्केट के अंदर पूरे पिछले कई सालों से लगातार बैल्यू जेनेरेशन वाया अलपा जनेरेट किया है हमारा छोटी स्कीम में जो छोटे मार्केट के वाले स्टॉक्स है उसके अंदर हमारा कोटक स्मॉल कैप पंड जो मिटक से उसके अंदर हमारा कोटक इमर्जिंग एकुटी फंड और लास्केप स्टॉक्स के अंदर हमारा कोटक ब्लूचिप पंड इन्होंने लगाता है बहुत ही बढ़िया बदेशन करते हुए अलपा जनेरेट किया है एक साल पांक साल साथ साल और सिंसेप्शन बेस नेक्स स्लाइड प्रीज इसी के भीवोसे पे हम आज हमारा एकुटी एयूएं सारे साथ परसेंट का हमारा माफिट शेर हो गया है जो जो जुलाई 2016 में तीन पतिशक था आप सभी का सेयोग से ही और हमारे एक इस पॉड़क्स की जो अच्छी पदर्शन रहा है उसके कारण ही हम आज इस स्थान पर पहुँचे हैं और उम्मीद है इसको हम कायम रखेंगे इसी भरोसे के साथ हम आपके पास एक कोटक मर्टी कैप फंड को लेके आए हैं जो की 25 पतिशत लाज कैप 25 पतिशत मिट कैप और 25 पतिशत स्मॉल कैप के अंदर सभी काइम पे निवेश करेगा जो बाकी का 25 पतिशत होगा वो हमारे प्रप्रेट्री मॉड़के थूरू हम करेंगे अगर आप किसी भी मार्केट का प्रदेशन देखें और पिछले 15 साल का प्रदेशन देखें तो आप पाएंगे कि सम्मार्केट कैप अगरल में से 11 साल इसने हमने निफ्टी मॉटी कैप से बेतर प्रदेशन किया है वहीं अगर बॉर्ड मार्केट निफ्टी फाइवनेट का देखते हैं तो उसमें भी 15 में से 10 साल से में हमारा प्रदेशन बेतर रहा है अभी सवाल यह आता है कि यह जो मॉल्टी कैप पंड है यह किस तरह की इनिवेश्ट के लिए उप्यूप्ट है एकुटी मार्केट में अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो हम हमेशा आपको बूलते हैं कि आप मध्यम से लंबी अब्धी तक के इन्वेश्मेंट क्यों इसको मध्यनाजर रखते हुए इन्वेश्ट करें अगर आप अपनी बच्ची की एज्यूगेशन के लिए अपने सन्थ की शादी के लिए या अपनी खुद की रिटायर्मेंट के लिए सेव करना चाहते हैं तो यह आप सब के लिए एक उप्यूप्ट है सवाल लिए आता है कि इसमें मैं एक मुष्ट उसमें निवेश करूं या SIP के थुरू करूं तो यह ऐसा सोने पर सुहागा होगा कि अगर आप एक मुष्ट रकम डालें और उसके बाद SIP से उसको चौबब करते रहें कि यह फंड आज सप्टम्बर को खुला और यह 22 सप्टमबर तक चलेगा कि नेक्स्ट गाइड प्लीज कि यह सर्थ तेंक्यू देविंदर आप आजकल अगर देखे तो एक हवा बनी हुई है कि एक्टिव फंड्स आल्फा नहीं जेनरेट करते आप पैसिफ फंड में निवेश करिए एटीएफ में निवेश करिए इंडेक्स फंड में निवेश करिए हमें दूद का दूद और पानी का पानी लोगों के सामने रखना जरूरी है कुटक यूचन फंड में आज भी ऐसे बहुत सारे फंड है जिन्होंने पॉजिटिव अल्फा ओवर दे येर्स जेनरेट करके दिया है कुटक ब्ल्यूचित इंडस्ट्री के कुछ इने गिने लाज केप फंड में है जिन्होंने कंसिस्टेंटली आल्फा को जनरेट करके निवेश को को वैल्यू एंड दिया है कुटक असेट अलोकेटर फंड एक फिल इट शट इट फरगेट इट फंड है जिसे बड़ी बखुबी से देविंदर कहीं सालों से मैनेज कर रहा है और उसके अगर आप रिटन देखिये तो अल्मूस्ट हर समयकाल में डबल डिजिट रिटन है एंड मोर इंपोर्टेंट इसने कस्टमर्स के लिए वैल्यू एड की है जब आज माहौल बना है अल्फा जन्रेट नहीं होता वैल्यू एड नहीं होती तब आप हमारे पर्फॉर्मेंस को देखिये कुटक पार्णियर फंड का अब तक का अल्फा दस प्रतिशत है सिंस इंसेप्शन एंड उसने एक्विटी फंड जैसा रिटन देने के बाद यह अल्फा जन्रेट किया है एक बहुत प्रसिद्ध इंडियन बेट्समेन थे उन्हें वॉल के नाम से जाने जाता था उन्होंने कुल मिला के तेरा आजा दोसो अठासी रन टेस्ट में किये थे उन्ही के समयकाल में प्रसिद्ध फास्ट बॉलर थे जिन्होंने 311 विक्टे ली थी और उनके साथ ही एक साउथ आफ्रिकन ओल्राउंडर थे जिन्होंने भारतिय बेट्समेन से ज्यादा रन बनाए और मोटा मोटा उस फास्ट बॉलर जितना विकेट लिया सो हमारा फंड इस साउथ आफ्रिकन ओल्राउंडर की तरह है जिसने एक्विटी फंड का रिटन तो दिया ही है बट आलफा दिया है वो फिक्स्ट इंकम फंड्स के ऊपर है फिक्स्ट इंकम फंड्स से ज्यादा है यह टाइप की न्यूज मीडिया वाले बाहर नहीं लेके जाएंगे बट आपका डाइट वह बनता है कि आप यह चीज़े क्लाइंट के समक्स रखें ताकि वो दूट का दूट और पानी का पानी कर पाए हमारा एक और ग्लोबल फंड है उसके अंडरलाइंड फंड ने भी तक्रीबन तेरा प्रतिशत आल्फा जनरेट किया है एक्विटी का रिटन तो देते ही है तो फिक्स इंकम से ज्यादा वैल्यू एडिया अल्फा जनरेट करके देते हैं एक सवाल उठता है लोगों के बन में सोने में हम निवेश करें कि नहीं तो एक फंड मैनेजर जिनोंने में 2016 में कॉल लिया था कि गोल्ड के दाम बढ़ेंगे आज वापस कॉल दे रहा है कि सोने के दामों में बढ़ोतरी हो सकती है हमने एक चार्ट देखा जो कॉंफिडेंस देता है कि यहां से सोने के दाम में बढ़ोती हो सकती है यहां गोल्ड और संपी 500 जो एक्वीटी इंडेक्स है उसकी कंपारेजन करता है जब संपी फाइबंडेड और गोल्ड का रैश्यों 1.6 हो जाता है तब गोल्ड महेंगा और एक्विटी सस्ता लगता है जब वो नीचे के लेवल पर आ जाए तो गोल्ड सस्ता और एक्विटी महेंगा बनता है खुल मिलाके अगर हम एक्विटी की तुलना में सोने को देखे तो इस वक्त सोना सस्ता लग रहा है और हो सकता है कि निवेश करके वापस इस रेशो को थोड़ा ऊपर ले जाए ब्लूंबर्ग में एक आर्टिकल पब्लिश किया था जिन में उन्होंने नूचल फंड्स एफपी आईज हाई नेट वर्थ इंडिविज्वल और हाई प्रमोटर कंपनी इनके पर्फॉर्मेंस को मेजर किया था और उन्होंने कहा कि जिन स्टॉक्स में नूचल फंड्स की हो होती है वह स्टॉक्स सबसे अच्छा रिटन देते हैं यह चीज बहुत कम लोग जानते हैं कि नूचल फंड्स जिस पुट जिस कंपनीज में ज्यादा निवेश करते हैं वह ज्यादा तर मार्केट को आउट पर्फॉर्म करते हैं और फॉरिंग पॉट्फॉलियो इन्वे पॉट्फॉलियों से भी जादा रिटन देते हैं अगर आप इंडेक्स फंड को देखे तो लोग कभी यह नहीं क्याते कि इंडेक्स फंड अपने बेंच्मार्क को अंडर पर्फॉर्म करता रहता है यह चीज आपको अपने निवेशकों के सामने रखनी पड़ेगी कि वह अधिया ऐसा नहीं है कि इंडेक्स फंड इंडेक्स का उपर्फॉर्म करें वह भी अंडर पर्फॉर्म कर सकता है and मैंने जैसे पहले बताया this is KOTAQ mutual funds, alpha generation track record across innovative funds like pioneer or sectoral funds like infrastructure and economic reform or small cap fund like KOTAQ small cap mid cap fund like emerging equity, concentrated fund like focused fund, asset alligator fund या flexi cap fund, या large and mid cap like equity opportunity, या balanced fund, या large cap fund like blue chip, और multi cap fund like tech several, across most time periods, we have delivered out performance over benchmark index, ये data आपको आपके investor समख प्रस्तुत करना पड़ेगा, ताकि वो गुम्रान हो जाये, है कि भहिया आप तो index fund और ETF में ही निवेश करना चाहिए, आज भी active fund manager उन्हें value at कर सकता है, SIP में भी अगर आप देखे तो आज जो alpha generation, ये SIP के returns नहीं है, ये SIP में हमने कितना alpha generate किया वो data है, आज अगा SIP के returns देखिए, तो 10-10 साल के लिए 20-23-23 प्रतिशत return है, and alpha भी जम के आया है, इसमें सिर्फ एक ही अगनी परिक्षा है, आज के अच्छा return पाने के लिए double digit return पाने के लिए आपको March 20 की अगनी परिक्षा से पसार होना जरूरी था, अगर इस समय में आप डर के मारे reading करके चले गए तो आप ये return कभी नहीं पापाऊगे, SIP के लिए यह एक बहुत ही उचित कोट है कि जैसे top-up in vaccine is good for physical health, वैसे ही SIP is good for your financial health, SIP top-up is good for your financial health. अगर debt market की बात करें तो सिस्टम में liquidity भरपूर है और महिंगाई के दर्फ इस वक्त काबू में है, बट जनरली इस समय काल में देखते हैं, unseasonal rain की वज़े से potato, onion इन commodities के दाम में बढ़ोती हो सकती हैं, और वह market के mood को impact कर सकता है. महिंगाई के दर्फ इस वक्त reasonably control में है, consumer price level और wholesale price level जो थोड़ा ऊपर है, उसमें भी अगर आप poor WPI देखे, fuel and food को निकाल के तो numbers काफी reasonable है. FPI पिछले चार महिनों की selling के बाद अब debt market में buyer बने हैं और लोगों की यह expectation है कि भारत Westwick debt index में सामिल हो जाएगा, तो और भी FPI का पैसा Indian debt market में आएगा. Next slide please. RBI एक kushal magician की तरह ब्याज के दर, currency, financial market stability और government की massive borrowing program यह सब को संभाले हुए हैं. Debt market में निवेश करने के लिए carry strategy अनुरूप रहेगी, और 5 से 6 साथ साल का जो time horizon है, maturity period है, वहाँ पे yield curve काफी ठीक है. Long term yield curve flat है, short term yield curve थोड़ा steep है, but ये yield curve काफी reasonable लगता है. SDL में आज भी normal government securities के सामने ज्यादा return मिल रहा है, तकरीबन 70 basis point का यहाँ पे extra return है. बाजार में ब्याज की दरों में बढ़ोती होगी, वह काफी हर्थ तर discount हो चुका है. ओवरॉल debt market में अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो short to medium and reasonable लगता है, उसमें आप floating rate fund, medium term fund या PSU bond fund, corporate bond fund को मद्दे नजर रख सकते हैं. debt में निवेश करते समय एक चीज का ध्यान रहे कि जितनी आपकी investment horizon है, उसके आसपास अगर fund की maturity है तो वह सबसे बढ़िया रहेगा. हमारा dynamic bond fund पिछले कहीं सालों से अच्छा performance दे रहा है और इसमें निवेश करने के लिए consider करना चाहिए. कहीं लोग debt के कम return की वज़े से परेशान है, उन्हें हम hybrid scheme में लेके जा सकते हैं. हमारे पास कोटक debt hybrid fund 15-25% equity में निवेश करता है, कोटक equity savings fund 25-40% equity में निवेश करता है और कोटक equity hybrid fund 70% के आसपास equity में निवेश करता है. इन सारे fund ने customers के लिए positive value add की है और almost double digit return अलग-अलग समयकाल में निवेश को के लिए generate किया है. करता है. करता है. झालग-अलग करता है. याल-ग झाल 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 योजना से जुड़े सभी दस्तावेजों को ध्यान से पड़े